संभल में जिस तरीके से हिंसा हमने देखी, तमाम चीज़ें अपनी जगह ठीक है, लेकिन मैं थोड़ा सा यूपी पुलिस पर भी आ रहा हूँ, सियासत भी इसके साथ ही है। यूपी पुलिस क्या स्थिति संभाल सकती थी, ऐसा हो नहीं पाया या वाकई परिस्थितियां हाथ से निकल गई, इसको लेकर अब खूब राजनीति हो रही है। विपक्ष अखिलेश यादव लगातार हमलावर हो रहे हैं, एक के बाद एक बयान। रामगोपाल यादव तो यहाँ तक कह रहे हैं कि भाई जज जो है वो देश जला रहे हैं। तो अब सवाल यह है कि सत्ता पक्ष को भी छोटे मोटे जज इसी तरीके की बात, और दूसरा सत्ता पक्ष जो है उसकी भी एक जिम्मेदारी बनती है कि अगर इस तरह के मामले आ रहे हैं तो आए तो किस तरीके से आगे बढ़े, या केवल एक फैसला आए और सर्वे करने के लिए टीम पहुंच जाए उसके बाद इस तरह की परिस्थिति बन जाए। तो सियासत तो दोनों तरफ हो रही है, लेकिन बयानबाजियों के बीच पिस तो जनता जा रही है।
देखिए, एक तो ये है कि कहीं भी कोई घटना होगी तो सरकार और पुलिस उसी पर सवाल खड़ा करना होगा, इसमें कोई बट नहीं है।
हम्म।
तो योगी आदित्यनाथ की सरकार और संभल की पुलिस, उन्हीं पर यह सवाल खड़ा होना चाहिए। लेकिन पहले कुछ तथ्य जरूरी है जो जानना है।
हम्म हम्म हम्म।
एक तो ये कि डेढ़ घंटे में वो निर्णय नहीं आया, ये थोड़ा समझना पड़ेगा। ये डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, सेशन कोर्ट में कोई हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की तरह रजिस्ट्री नहीं होती कि आज आप लिस्ट करेंगे एक महीने बाद तारीख मिलेगी, ऐसा नहीं होता।
हम्म।
सेम डे हियरिंग होती है और वो कोई ऑर्डर नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
जो ये भी कहा जा रहा है, लीगली समझना चाहिए, ये कोई एक्स पार्टी ऑर्डर नहीं है। उन्होंने सर्वे में जो Zafar Ali वहां मस्जिद कमेटी के चेयरमैन थे उनको भी नोटिस गई, वो भी 19 तारीख को शामिल हुए। शाम हो गई, शाम को रोशनी कम हो गई और शाम को ही उसी दिन वहां जो जियाउर रहमान बर्क हैं उनकी अगुवाई में विरोध प्रदर्शन और हंगामा होने लगा, वो रुका। 23 तारीख को फिर से किया गया, 24 तारीख की सुबह से वो सब कुछ हुआ। सर्वे होते होते पत्थरबाजी शुरू हो गई। अब ये, ये पत्थरबाजी करने वाले कौन से लोग हैं?
अंदर सर्वे, बाहर पत्थरबाजी।
न्यायालय के फैसले का विरोध संविधान में क्या पत्थर से कहीं लिखा हुआ है क्या? बाबा साहब अंबेडकर लिख गए हों या किसी जगह पे इसका जिक्र हो तो बताना चाहिए। हम लोग उसकी बात ही नहीं कर रहे। 24 ट्रॉली, ट्रैक्टर ट्रॉली जो होती है ना, 24 ट्रॉली पत्थर मिले हैं। और हमें तो जो इस्लाम के जानकार बताते हैं, क्योंकि हमारा तो, मैं तो न इस्लाम का प्रैक्टिशनर हूं न जानता हूं, तो मेरी जानकारी लगभग बहुत कम है, लेकिन मैं जो सुनता हूं तो कहते हैं इस्लाम में किसी भी जगह पर इबादत गाह नहीं बनाई जाती, अगर जा सकती है, अगर पहले से वहां कुछ तोड़ के नहीं बनाया जा सकता, नापाक जगह पर नहीं हो सकती उनके हिसाब से कहीं है तो। अब बताइए, जहां जहां मंदिर है अगर वहां मस्जिद बनी हुई है तो ये तो बड़ा गलत काम कर रहे हैं लोग। क्या कोई भी इस्लाम, सच्चा इस्लाम को मानने वाला सच्चा मुसलमान, उसके साथ तो धोखा हो रहा है। वो तो अल्लाह की इबादत करने जाता है, बड़े पाक मन से जाता है, वहां उसको नापाक तरीके से करना पड़ रहा है सब। कुतुब मीनार में सब कुछ लिखा हुआ है ना कि जैन हिंदू मंदिर तोड़ा गया, सब कुछ किया गया, तो हम क्यों कुतुब मीनार की प्रतिष्ठा में नहीं, यह भी पता होना चाहिए क्या कुछ हुआ।
हम्म।
हर मस्जिद के नीचे शिवलिंग नहीं खोजेंगे। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरसंघ चालक जब मोहन जी ने कहा था, इसी देश में वो सो कॉल्ड फ्रॉड सेकुलर कहते हैं ना, क्या हिंदुओं का ठेका लिया है क्या संघ ने?
नहीं लिया है भैया, हिंदुओं का कोई ठेका ले ही नहीं सकता। हमारी एक पुस्तक नहीं है, हमारा एक पैगंबर नहीं है। हम तो ऐसे लोग हैं जो चारवाक दर्शन भी मानते हैं, मंडन मिश्र शंकराचार्य रहते हैं, हम तो उसी प्रयाग की भूमि से हैं जो शास्त्रार्थ की भूमि। मैं कह रहा हूं कि कोई ये कैसे कह सकता है कि आप अदालत नहीं जा सकते, आपके मन में कोई विचार आया, आप लोकतंत्र के दायरे में, ये कौन सा, ये फ्रॉड सेकुलरिज्म है जो प्लेसेज ऑफ वर्शिप एक्ट के जरिए हिंदुओं को दबाने के लिए लाया गया। क्या झगड़ा होना चाहिए? बिल्कुल नहीं होना चाहिए। न्यायालय में जाइए, दोनों पक्ष जाए, पत्थर क्यों इकट्ठा करना, चाकू क्यों इकट्ठा करना, गोली क्यों चलाना? हम लोकतंत्र में रह रहे हैं या मध्ययुगीन बर्बर अफगानिस्तान पाकिस्तान में रह रहे हैं? मुझे लगता है बेसिक्स पर बात हो, नियम कानून के दायरे में। बिल्कुल मस्जिदों के नीचे शिवलिंग मंदिर नहीं खोजना है, लेकिन जो टूटे हैं जरा सोचिए सच्चे मुसलमान को ये लोग कहां ले जा रहे हैं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।